दोस्तो बीकानेर से भारती जन्ता पार्टी के माइनोरेटी मोर्चा के डिस्टिक प्रेसिडेंट उस्मान गनी को पहले भारती जन्ता पार्टी ने अपने पार्टी से बाहर किया उसके बाद अब ये खबर सामनी आ रही है कि इनको पुलीस ने बीकानेर पुलीस ने गिरफ उसके वज़े से यह सब कुछ हुआ है मैं आपको सुनाता हूं कि उस्मान गणी ने क्या बयान दिया था पर्धान मंतरी नरिंदर मोधी को लेकर पर्धान मंतरी नरिंदर मोधी के उस बयान के आलोचना की उसके बाद ख़बर ये सामनी आती है इनको पार्टी से निकाल दिया गया और उसके बाद अब ये ख़बर सामनी आती है कि इनको बीकानेर पुलीस ने गिरफतार कर लिया है इंदोस्तान टाइम्स ने क्या लिखा है इस ख़बर को छापते हुए वो आपके स्क्रीन पर लिखा गया है इंडियन एक्स्प्रेस के रिपोर्ट के अनुसार राजिस्तान के बास्वारा में परधान मंतरी नरिंदर मोदी के हालिया टिपनी पर नाराजगी व्यक्त करने के लिए बुदवार को निस्कासित किये गए बिका नेर भारती जनता पार्टी अल्प संक्यक मोर्चा के जिला अध्यक्स उस्मान गणी को सनिवार को पुलीस ने हिरासत में ले लिया है तो ये खबर सामनी आती है जब उस्मान गणी ने मेडिया से बात करते हुए परधान मंतरी नरिंदर मोदी के उस बयान को लेकर आलोचना की और उसके बाद साथ-साथ ये खबर सामनी आती है कि उनको पार्टी से बाहर किया गया और अब ये खबर सामनी आई है कि उनको हि जिरफ्तार कर लिया गया है लेकिन आप अपनी राय इस खबर के बारे में कमेंट बॉक्स में जरूर दीजे जिस तरीके से आपको ये खबरे देखने को मिल रही है कमेंट बॉक्स में जरूर लिखे मिलते हैं आप अगले वीडियो में